हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ सब कुशल होंगे। आइए आज आपका अध्याय वृत्त में कुछ हम प्रश्न हल करेंगे। हम पढ़ चुके हैं कि वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। हम यह भी पढ़ चुके हैं बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई दोनों स्पर्श रेखाओं की लंबाइयाँ समान होती हैं। आइए अब इनकी सहायता से हम कुछ प्रश्न हल करेंगे। आपकी प्रश्नावली 10.2 का पहला प्रश्न, सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएँ समांतर होती हैं। माना ए बी एक व्यास है, ये देखिए ए बी एक व्यास है और हमारे पास पी क्यू और आर एस सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएँ हैं। हम जानते हैं कि त्रिज्या स्पर्श रेखा पर लंब होती है, इसलिए ओ ए लंबवत है आर एस और ओ बी लंबवत है पी क्यू। कोण ओ ए आर बराबर होगा 90 डिग्री और कोण ओ ए एस बराबर होगा 90 डिग्री। कोण ओ बी पी भी 90 डिग्री के बराबर होगा और कोण ओ बी क्यू भी 90 डिग्री के बराबर होगा। आप देख सकते हैं चित्र में। उपरोक्त से हमें निम्नलिखित परिणाम प्राप्त होते हैं। कोण ओ ए आर बराबर कोण ओ बी क्यू, क्योंकि वो एकांतर कोण है। कोण ओ ए एस बराबर कोण ओ बी पी, क्योंकि वे एकांतर कोण हैं। क्योंकि एकांतर कोण बराबर हैं इसलिए रेखाएँ पी क्यू और आर एस समांतर होंगी। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक बिंदु ए से जो एक वृत्त के केंद्र से 5 सेंटीमीटर दूरी पर है, वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई 4 सेंटीमीटर है। वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। पहले हम इसकी आकृति बना लेते हैं। ये केंद्र बिंदु है, ये बी हो गया और ये ए हो गया। हम जानते हैं त्रिज्या स्पर्श रेखा के लंबवत होती है। तो हमें पता है कि ओ केंद्र वाले वृत्त पर ए बी एक स्पर्श रेखा है, जो वृत्त को बी पर स्पर्श करती है। ये देखिए, दिया है ओ ए कितना है? पाँच सेंटीमीटर। और ए बी कितना दिया है बच्चों? चार सेंटीमीटर। हमें ज्ञात करना है ओ बी त्रिज्या की लंबाई। हम जानते हैं कि त्रिज्या स्पर्श रेखा पर लंब होती है, इसलिए त्रिभुज ए बी ओ में ओ बी लंबवत है ए बी। त्रिभुज ए बी ओ में पाइथागोरस प्रमेय द्वारा हम निकाल सकते हैं। देखिए, त्रिभुज ए बी ओ में पाइथागोरस प्रमेय द्वारा ए बी का वर्ग प्लस बी ओ का वर्ग बराबर होगा ओ ए का वर्ग। चार का वर्ग प्लस बी ओ का वर्ग बराबर है पाँच का वर्ग, जो होता है सोलह प्लस बी ओ वर्ग बराबर पच्चीस। इस प्रकार बी ओ वर्ग बराबर हुआ पच्चीस माइनस सोलह और बी ओ वर्ग बराबर हुआ नौ। और इस प्रकार सरल करके हम पाते हैं बी ओ बराबर हुआ तीन सेंटीमीटर। इसलिए वृत्त की त्रिज्या कितनी हुई? तीन सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करते हैं। दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं पाँच सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर हैं। बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है। इसका भी हल हम समझ लेते हैं। माना ओ केंद्र वाले दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं पाँच सेंटीमीटर, ये केंद्र ओ है। अब देखिए, ये हमें दिया हुआ है ओ पी कितना है? पाँच सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर है ओ ए। पी क्यू, इसको हम क्यू ले लेंगे। पी क्यू बड़े वृत्त की जीवा है जो छोटे वृत्त को ए पर स्पर्श करती है, अतः पी क्यू छोटे वृत्त की स्पर्श रेखा है। हम जानते हैं कि त्रिज्या स्पर्श रेखा पर लंब होती है। इस प्रकार ये 90 डिग्री हुआ। इसलिए त्रिभुज PQO में OA लंबवत हुआ PQ। त्रिभुज APO में पाइथागोरस प्रमेय द्वारा हम निकाल सकते हैं OA का वर्ग प्लस AP का वर्ग बराबर हुआ OP का वर्ग। इस प्रकार मान रखने पर तीन का वर्ग प्लस AP का वर्ग बराबर हुआ पाँच का वर्ग। तीन का वर्ग होता है नौ प्लस AP का वर्ग बराबर हुआ पच्चीस और AP का वर्ग इस प्रकार पच्चीस में से नौ घटाने पर हमें सोलह प्राप्त हुआ और AP का मान आया चार सेंटीमीटर। त्रिभुज OPQ में OA लंबवत है PQ, तो AP बराबर हुआ AQ। क्यों? क्योंकि केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब उसे समद्विभाजित करता है। ठीक है, आते हैं PQ बराबर हुआ दो गुना AP, जो बराबर है दो गुना चार यानी आठ सेंटीमीटर। इसलिए बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई आठ सेंटीमीटर है। ठीक है बच्चों, सरल था ना? आइए अगला प्रश्न करते हैं। ये बहुत ही प्यारा प्रश्न है और बहुत ही महत्वपूर्ण है, परीक्षा की दृष्टि से ध्यान से समझिएगा। चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के परिगत एक त्रिभुज ABC इस प्रकार खींचा गया है कि रेखाखंड BD और DC, जिसमें स्पर्श बिंदु D द्वारा BC विभाजित है, की लंबाइयां क्रमशः आठ सेंटीमीटर और छह सेंटीमीटर हैं। भुजाएं AB और AC ज्ञात कीजिए। ठीक है, इसका हम हल समझ लेते हैं। माना वृत्त AB और AC को क्रमशः E और F पर स्पर्श करता है। यहाँ देखिए, ये E है और ये F है। माना AF की लंबाई x centimetre है, हमने इसको x ले लिया तो बच्चों ये भी x ही होगा। हम जानते हैं कि एक ही बाह्य से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समान होती हैं। ठीक है, इसलिए CF बराबर CD लिख सकते हैं 6 सेंटीमीटर, बिंदु C से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं। इसी प्रकार BE बराबर है BD जो है 8 सेंटीमीटर, बिंदु B से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं। और AE बराबर होगा AF जो बराबर है X जो हमने माना है, बिंदु A से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं। AB को हम लिख सकेंगे AE plus EB, इसका मतलब x plus आठ सेंटीमीटर।
BC बराबर होगा BD plus DC यानी आठ प्लस छः चौदह सेंटीमीटर और CA बराबर होगा CF plus FA जो बराबर होगा छः प्लस एक्स सेंटीमीटर। सेंटीमीटर लिख लेते हैं। त्रिभुज ABC में दो एस बराबर हुआ A B plus B C plus C A. क्यों दो एस हम इस्तेमाल कर रहे हैं? क्योंकि हम हीरोन्स फॉर्मूला लगाएंगे इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए त्रिभुज का। तो हमने ए बी निकाला x प्लस आठ प्लस चौदह प्लस छः प्लस एक्स। यहाँ देखिए आठ और छः चौदह, चौदह और चौदह कितना हो गया अट्ठाईस, और x और x कितना हुआ दो एक्स। इस प्रकार दो एस बराबर हुआ अट्ठाईस प्लस दो एक्स, यानी s बराबर हुआ चौदह प्लस एक्स। आइए अब हम हम त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे हिरोन्स सूत्र द्वारा। त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल, उसका सूत्र है वर्गमूल s गुना s माइनस ए गुना s माइनस बी गुना s माइनस सी। वर्गमूल, अब इनका मान रख देते हैं, चौदह प्लस एक्स गुना चौदह प्लस एक्स माइनस चौदह गुना चौदह प्लस एक्स माइनस कोष्टक में आठ प्लस एक्स गुना चौदह प्लस एक्स माइनस कोष्टक में छः प्लस एक्स। अब इसको हल करिए, माइनस चौदह और प्लस चौदह कट गया, और यहाँ पे देखिए x माइनस एक्स कट जाएगा और यहाँ भी x माइनस एक्स कट जाएगा, और हमें क्या मिलेगा, वर्गमूल चौदह प्लस एक्स गुना x गुना चौदह माइनस आठ छः, इस प्रकार चौदह माइनस छः आठ। ठीक है, तो हमें प्राप्त हुआ आठ छः अड़तालीस गुना x गुना चौदह प्लस एक्स। अब इसको हल करके हम लिख सकते हैं चार वर्गमूल तीन, क्योंकि सोलह का वर्गमूल होता है चार, तो चार गुना वर्गमूल तीन गुना चौदह एक्स प्लस एक्स का वर्ग सेंटीमीटर वर्ग। ये हमारा क्षेत्रफल आया त्रिभुज ABC का। ठीक है, त्रिभुज OBC का क्षेत्रफल हम निकाल सकते हैं एक बटा दो गुना OD गुना BC, जो बराबर होगा एक बटा दो गुना चार गुना चौदह, जो बराबर है अट्ठाईस सेंटीमीटर वर्ग। इसी प्रकार त्रिभुज OCA का क्षेत्रफल हम निकालेंगे।
एक बटा दो गुना ओ एफ गुना ए सी जो बराबर है एक बटा दो गुना चार गुना छः प्लस एक्स। इसको हल करके हम पाते हैं ये हमें कितना मिलेगा, बारह प्लस दो एक्स सेंटीमीटर वर्ग। इस प्रकार त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल होगा एक बटा दो गुना ओ ई गुना ए बी जो बराबर है एक बटा दो गुना चार गुना आठ प्लस एक्स। इसको देखिए हल कर लेते हैं, कितना आएगा, आठ दूनी सोलह प्लस दो गुना एक्स सेंटीमीटर का वर्ग। इस प्रकार अब तीनों त्रिभुज को अगर जोड़ेंगे तो हमें त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल मिलेगा। देखिए त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बराबर है त्रिभुज ओबीसी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ओसीए का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ओएबी का क्षेत्रफल, जो हमने देखा था चार वर्गमूल तीन गुना चौदह प्लस एक्स प्लस एक्स का वर्ग बराबर है अट्ठाईस प्लस बारह प्लस दो एक्स प्लस सोलह प्लस दो एक्स। इसको हमने हल करा चार वर्गमूल तीन गुना चौदह एक्स प्लस एक्स का वर्ग दो बराबर है छप्पन प्लस चार एक्स। इसको तीन गुना चौदह एक्स प्लस एक्स का वर्ग बराबर हुआ चौदह प्लस एक्स का वर्ग। इसको हल करके हम पाते हैं बयालीस एक्स प्लस तीन एक्स का वर्ग बराबर हुआ एक सौ छियानवे प्लस आठ का वर्ग प्लस अट्ठाईस एक्स। और इसको हमने हल किया और हमें मिला दो एक्स का वर्ग प्लस चौदह एक्स माइनस एक सौ छियानवे बराबर है शून्य। अब दो से हमने पूरी समीकरण को भाग दे दिया और हमें मिला एक्स का वर्ग प्लस सात एक्स माइनस अट्ठानवे बराबर शून्य। अब देखिए इसको हम हल करेंगे तो हमें मिलेगा एक्स का वर्ग प्लस चौदह एक्स माइनस सात एक्स माइनस अट्ठानवे, क्योंकि प्लस सात एक्स को हम लिख सकते हैं प्लस चौदह एक्स माइनस सात एक्स। अब देखिए इन दोनों में क्या उभयनिष्ठ है, एक्स, तो एक्स गुना एक्स प्लस चौदह माइनस सात गुना एक्स प्लस चौदह बराबर है शून्य। इस प्रकार हमें x प्लस चौदह गुना x माइनस सात बराबर शून्य मिला। इसका मतलब या तो x प्लस चौदह शून्य के बराबर है या x माइनस सात शून्य के बराबर है, इसलिए x बराबर हुआ माइनस चौदह या x बराबर हुआ सात। परंतु त्रिभुज की भुजा कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती, अतः x माइनस चौदह नहीं हो सकता, इसलिए x बराबर हुआ सात। इस प्रकार AB का मान हुआ x प्लस आठ यानी सात प्लस आठ पंद्रह सेंटीमीटर और CA का मान हुआ छः प्लस एक्स यानी छः प्लस सात तेरह सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं।
एक वृत्त में परिगत एक चतुर्भुज ABCD खींचा गया है। सिद्ध कीजिए AB plus CD बराबर है AD plus BC। ठीक है, हम जानते हैं कि एक ही बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समान होती हैं, इसलिए dr बराबर होगा ds। यहाँ देखिए dr बराबर होगा ds, क्योंकि ये बाह्य बिंदु से ये खींची गई स्पर्श रेखाएं हैं, इनकी लंबाई बराबर होगी। इसी प्रकार CR बराबर है CQ, CR बराबर है CQ, क्योंकि बिंदु C से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं हैं। इसी प्रकार BP बराबर है BQ, ये दोनों बराबर हैं, बिंदु B से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं। और इसी प्रकार AP बराबर है AS, बिंदु A से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं। आइए अब हम इनको जोड़कर समीकरण एक, दो, तीन और चार को जोड़ने पर dr plus CR plus BP plus AP बराबर हुआ DS plus CQ plus BQ plus AS। अब इसमें dr और CR को हम जोड़ देते हैं, कोष्टक में लिख देंगे, प्लस BP और AP को कोष्टक में लिख देंगे। यहाँ हम DS और AS को कोष्टक में लिखेंगे, यहाँ BQ और CQ को लिखेंगे कोष्टक में, और हम पाते हैं कि CD plus AB इस प्रकार बराबर होता है AD plus BC। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। आकृति में XY और X dash Y dash O केंद्र वाले किसी वृत्त पर दो समांतर स्पर्श रेखाएं हैं और स्पर्श बिंदु C पर स्पर्श रेखा AB XY को A तथा X डैश वाई डैश को B पर प्रतिच्छेद करती हैं। सिद्ध कीजिए कि कोण AOB 90 डिग्री है। ये देखिए AOB, ये हमें सिद्ध करना है कि ये कोण 90 डिग्री का है। C को O से हम मिला देते हैं, ये देखिए, और हम पाते हैं त्रिभुज OPA और त्रिभुज OCA में, ध्यान से देखिए, OP बराबर है OC। चित्र में देखिए OP बराबर है OC, ठीक है, क्योंकि एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं। और हमें पता है AP बराबर है AC, क्यों? क्योंकि ये बाह्य बिंदु से हमने स्पर्श रेखाएं खींची हैं, इनकी लंबाई बराबर होगी। और हम ये भी देखते हैं कि OA बराबर है OA, क्यों बच्चों? क्योंकि ये उभयनिष्ठ हैं। ठीक है, इस प्रकार हम देखते हैं कि त्रिभुज OPA सर्वांगसम है त्रिभुज OCA के SSS सर्वांगसम प्रमेय द्वारा। ठीक है बच्चों, आइए अब आगे इसको हल करते हैं। अतः कोण POA बराबर हुआ कोण COA, इसको समीकरण संख्या एक ले लेते हैं। ठीक इसी तरह त्रिभुज OQB सर्वांगसम होगा त्रिभुज OCB के SSS सर्वांगसम प्रमेय द्वारा। अतः कोण QOB बराबर होगा कोण COB के, इसको समीकरण संख्या दो ले लेते हैं। क्योंकि POQ वृत्त का व्यास है इसलिए एक सरल रेखा है। अतः कोण POA प्लस कोण COA प्लस कोण COB प्लस कोण QOB बराबर होगा 180 डिग्री। समीकरण एक और दो से दो गुना कोण COA प्लस दो गुना कोण COB बराबर हुआ 180 डिग्री। इसका मतलब कोण COA प्लस कोण COB बराबर हुआ 180 डिग्री बटा दो यानी 90 डिग्री। अब हम जानते हैं, चित्र में देखिए COA और COB दोनों मिला के कितना हो रहा है, कोण AOB जो बराबर हुआ 90 डिग्री। हमें यही तो सिद्ध करना था। समझ में आया बच्चों? चलिए अब आगे। आकृति में एक भारी बिंदु P से केंद्र O वाले वृत्त की एक स्पर्श रेखा PT खींची गई है और एक रेखाखंड PAB खींचा गया है। ON और AB पर लंब हैं। सिद्ध कीजिए कि पहला PA गुना PB बराबर है PN का वर्ग माइनस AN का वर्ग, दूसरा PN का वर्ग माइनस AN का वर्ग बराबर है OP का वर्ग माइनस OT का वर्ग, तीसरा PA गुना PB बराबर है PT का वर्ग। हमें ये तीनों सिद्ध करने हैं। ठीक है, पहला हम देखते हैं PA गुना PB। ध्यान से देखिए, ये आपका बिंदु T है, ये Q है, ये P है, ये हमारे पास A और ये B, ये N और ये केंद्र बिंदु O। अब हम कह रहे हैं PA गुना PB, PA गुना PB, हम इसको लिख पाएंगे PN माइनस AN। देखिए PA को हम लिखेंगे PN माइनस AN और PB को लिखेंगे PN प्लस BN। लिख सकते हैं? बिल्कुल। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे हम एक सूत्र लगा रहे हैं। क्या है सूत्र? A minus B, A plus B. तो ये हुआ P N minus A N और P N plus A N, क्योंकि ए एन और बी एन हमारे दोनों बराबर हैं। ठीक है, ए एन और बी एन बराबर हैं क्योंकि ये लंब है और इन दोनों को विभाजित करता है ये। इस प्रकार हम लिख पाएंगे पी एन का वर्ग माइनस ए एन के वर्ग के ये बराबर हुआ पी ए गुना पी बी बराबर हुआ पी एन का वर्ग माइनस ए एन का वर्ग। ठीक है, पहला भाग हमने सिद्ध किया। अब दूसरा देखते हैं। पी एन का वर्ग माइनस ए एन का वर्ग बराबर है ओ पी का वर्ग माइनस ओ एन का वर्ग माइनस ए एन का वर्ग, क्योंकि ओ एन लंबवत है पी एन के। हम यहाँ पर इसको लिख पाएंगे ओ पी का वर्ग माइनस ओ एन का वर्ग प्लस ए एन का वर्ग कोष्टक में। और हम देखते हैं कि इसको हम लिख पाएंगे ओ पी का वर्ग माइनस ओ ए का वर्ग, क्योंकि हम जानते हैं ओ एन लंबवत है ए एन के। और इस प्रकार ओ पी का वर्ग माइनस ओ टी का वर्ग हम लिखेंगे क्योंकि ओ ए बराबर है ओ टी के। इस प्रकार हमने दूसरा भाग भी हल किया। अब तीसरा देखिए, पहली और दूसरी समीकरण से हम पी ए गुना पी बी को हमने लिखा ओ पी का वर्ग माइनस ओ टी का वर्ग। अब क्योंकि कोण ओ टी पी नब्बे डिग्री है, हम इसको लिख पाएंगे पी ए गुना पी बी को पी टी का वर्ग। ठीक है बच्चों, समझ में आया? अब अगला प्रश्न देखते हैं। यदि कोई वृत्त एक त्रिभुज एबीसी की भुजा बीसी को बिंदु P पर स्पर्श करता है तथा बढ़ाई गई भुजाओं AB और AC को क्रमशः Q और R पर स्पर्श करता है, तो सिद्ध कीजिए कि AQ बराबर है एक बटा दो कोष्टक में BC plus CA plus AB है। आप इसका हल समझिए, आकृति को देखिए, प्रमेय से BQ बराबर है BP। यहाँ देखिए, ये हमारा A बिंदु है, B Q, ये C R और ये बिंदु P है। ठीक है, हमने आपको कहा कि BQ और BP दोनों बराबर हैं। आप जानते हैं बाह्य बिंदु से अगर हम स्पर्श रेखा खींचते हैं तो उनकी लंबाई बराबर होती है। और CP बराबर है CR, CP बराबर है CR, ठीक है, और AQ बराबर है AR। देखिए AQ बराबर है AR।
अब दो गुना ए क्यू बराबर है A Q plus A R, इसको हम लिख पाएंगे A B plus B Q कोष्टक में प्लस कोष्टक में A C plus C R, A R को लिखा हमने और इसको हम और हल करके लिखेंगे बराबर है A B plus B P plus A C plus C P. और इस प्रकार हमने B P plus C P, ये देखिए B P plus C P को एक साथ लिखा और A C plus A B को एक साथ लिखा और हमने पाया कि B P plus C P कितना हुआ, B C plus C A plus A B. इस प्रकार ए की को हमने सिद्ध किया एक बटा दो गुना B C plus C A plus A B. समझ में आया बच्चों? अच्छा था ना प्रश्न? आइए अब आप गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लीजिए। पहला प्रश्न, यदि एक षड्भुज A B C D E F एक वृत्त के परिगत है तो सिद्ध कीजिए कि A B plus C D plus E F बराबर है B C plus D E plus F A. दूसरा प्रश्न, मान लीजिए कि एस उस त्रिभुज ए बी सी के अर्ध परिमाप को व्यक्त करता है जिसमें बी सी बराबर है ए, सी ए बराबर है बी और ए बी बराबर है सी। यदि एक वृत्त भुजाओं बी सी, सी ए और ए बी को क्रमशः डी, ई और एफ पर स्पर्श करता है तो सिद्ध कीजिए कि बी डी बराबर है एस माइनस बी। अगला प्रश्न, एक समकोण त्रिभुज ए बी सी जिसमें कोण बी बराबर है नब्बे डिग्री, ए बी को व्यास मानकर एक वृत्त खींचा गया है जो कर्ण ए सी को पी पर प्रतिच्छेद करता है। सिद्ध कीजिए कि पी पर वृत्त की स्पर्श रेखा बी सी को समद्विभाजित करती है। अगला प्रश्न, प्रश्न चार, केंद्र ओ वाले किसी वृत्त का ए बी एक व्यास है और ए सी एक जीवा इस प्रकार है कि कोण बी ए सी बराबर है तीस डिग्री, सी पर वृत्त की स्पर्श रेखा बढ़ाई गई ए बी को बिंदु डी पर प्रतिच्छेद करती है। सिद्ध कीजिए कि बी सी बराबर है बी डी। अगला प्रश्न, यदि त्रिज्या नौ सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के अंतर्गत एक समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी खींचा गया है जिसमें ए बी बराबर है ए सी बराबर है छः सेंटीमीटर, तो उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, अभ्यास कीजिएगा, मुझे विश्वास है आप इनको हल कर लेंगे। आइए अब सारांश देख लेते हैं। हमने देखा स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से होकर खींची गई त्रिज्या पर लंब होती है।
दूसरा, किसी बाहरी बिंदु से वृत्त पर केवल दो स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती हैं। तीसरा, किसी बाहरी बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयाँ बराबर होती हैं। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। धन्यवाद।